Hello everyone, hope you are doing well. आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला वर्ब लिखा हुआ है क्लैप। क्लैप का मतलब होता है ताली बजाना। इसका इन्फिनेटिव क्या होगा? टू क्लैप। पता है हमें वर्ब फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगा दो तो बनता है infinitive. Second form clapped, third form clapped and present participle clapping, right. अगर मैं आपसे पूछूं कौन सी वर्ब हुई है, ये होगी रेगुलर वर्ब। वाई? क्योंकि इसका लास्ट में E D E D add हो रहा है, राइट। आगे बढ़ते हैं। कम, कम का मतलब होता है आना, कॉस्ट का मतलब कीमत होना और कॉपी का मतलब होता है नकल होना। देखिए फ्रेंड्स, आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, बैंक वगैरह, कोई भी एग्जाम हो, हर एक एग्जाम के लिए ये वाली लिस्ट हमारी यूज़फुल होती है, राइट। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्लेन। कंप्लेन का मतलब शिकायत करना, क्रीप का मतलब रेंगना होता है, कट का मतलब काटना होता है, कराई का मतलब रोना या चिल्लाना, ठीक है। स्टूडेंट्स आप स्क्रीनशॉट लेते चलिए हैंड टू हैंड, ताकि आपको इन फ्यूचर कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए दैट्स ऑल फॉर टुडे। हम अपनी नेक्स्ट लिस्ट नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। Okay, thank you so much, have a great day.